नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका वीके निउस में खबर है अतीक एहमत को लेकर जोकी सावर्वती जेल में बंध है लेकिन जेल से ही उसने एक ऐसा काम किया है जिसे आप सीधे तोर पर उतरप्रदेश के मुख्यमंतरी योगी आदितनात को चुनौती के तोर पर देख स तो देखे तेवर इन तेवरों के बाद अतीक एहमत काप गया था लगातार ये कह रहा था कि हो सकता है रास्ते में उसकी गाड़ी पलट जाए उसका इंकाउंटर हो जाए लेकिन क्या अतीक एहमत और उसके गुरगे इतने खौफ के वावजूद भी समल गये हैं ऐसा नही है क्योंकि कम से कम जो नया दावा या नया आरोप सामने आया है वो बेहत चौकाने वाला है उमेश पाल जो की वकील थे उनकी हत्या के बाद एक और वकील ने बड़ा दावा किया है और बड़ा दावा करते हुए बताया है कि किस तरीके से अतीक एहमत के गुरगों ने उन तो मैं वहां सीधा पहुंचा पुलाट पे अपने भाई एडवोकेट के साथ वह वहां पहुंचा तकरीबन साथे चार बजे का वाक्या रहोगा मिनट दो मिनट की बात आगे पीछे तो अगले के इंतिजार करने लगा जो हमारे साथी आने के लिका तब तक मैं इर्शाद अली और पुल्लू और उसके चार साथी मेरे पाद पहुंचे वहां वहर वक्त वहां टहलते रहते हैं क्योंकि उनका पूरा सामराज वहां पर आए अर्वुरुपाई के जमीन कभजा की हैं बंजर सरकारी सब तो उसके बाद करेंब आने कि हो गई बगार हमारे पूछे यहां पर असाहां यहां पर कारोबार चलता बगार पूछे मेरे कोई प्लाट नभीड सकता खरीच लिए तो अमने का भीया यह यहां पर दस लाख रुपिया बगार दिये आप कुछ नहीं कर सकते हैं दस कहां से दे क्टें मोबाइल उसके बाद पिस्तौल मेरे माथे पढ़ा दिया वह गैर रंगडारी कोई काम नहीं कर सकता सीद़ा वकलत करो इसके बाद उन्होंने असाथ कालिया सो दो है अभी तुम्हारे सामने तुम्हारा भी कोई आगे पीछे नहीं बचेगा असाथ कालिया यह एक भू माफिया है और बहुत बड़े माफिया के गुर्गे हैं अब हम उसका नाम उनका नाम लेके हम अपनी जान नहीं मरवाना जो बात है साथ हमने थाने में तहरीर दे दी है बाकी कानून कारवाई तो वकील साथ के बयान के बाद क्या माना जाए कि अतिक अहमत के गुर्गों के तेवर अब भी नहीं बतले हैं क्या यह योगी आदितनात को जो की सूबे में लगातार प्रिशासन सक्थ होने की बात करते हैं लगातार ही बात कहते हैं कि माफियाओं को बक्षा नहीं जाएगा क्राइम को कंट्रोल किया जाएगा सीधे तोर पर योगी आदितनात को क्या ये चुनाथी है क्योंकि वकील के बयान वकील का दावा को आप दरूर लिखें, धन्यबाद